दोस्तों आपके computer या फिर smartphone में बहुत सारी images होती है, बहुत सारा music होता है, बहुत सारे videos या movies होती है तो ये सारी चीज़ें जो आप save करते हैं वो किसी ना किसी data storage device में जाके store होती है इसे हम memory भी कहते हैं और आज के इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे तो बने रही है इस वीडियो के अंतक मेरे साथ नमस्कार दोस्तों मैं हूँ चंद्रेश आप देख रहे हैं गीक अचारे और आज बात करेंगे data storage की दोस्तों data storage की जरूरत इसलिए पढ़ती है क्योंकि हम लोग बहुत सारे आपने लाइफ में digital transactions करते हैं digital data को download करते हैं जैसे आप यह वीडियो ही देख रहे हैं तो इस वीडियो को मैं upload करता हूं तब आपके पास यह पहुंचता है ताकि बार-बार आमें internet की जरूरत ना पड़े हम सीधे अपनी hard disk में जाए और उसे access कर ले तो यह जो data storage media होते हैं digital data storage media होते हैं उन्हें basically primary और secondary दो तरीकों में डिवाइट किया जा सकता है प्राइमरी टाइप के media storage जो भी होता है वो cache या RAM होती है जैसे आप जो भी आपकी रोज मनरा की जरूरत की चीज़ होती है जो आपको बहुत जल्दी बहुत चाहिए होती है उनको आप अपने टेबल के उपर या कहीं आज पास की जगे पर रखते ताकि आप जल्दी सोने पकड़े उठाए अपने काम करें और वापस रखते है वैसे ही primary storage का काम यह होता है कि CPU जब काम कर रहा है और उस वक्तों से कोई data की जरूरत है तो CPU तुरंत secondary storage या slow hard disk पे जाके बात ना करें सीधे वो primary storage के पास आए RAM के पास आए या cache memory के पास जाए और वहां पे जो भी च अगर आपको चाहिए जैसे हम एक सीजन में गद्य और रजाय निकालते हैं और फिर उन्हें अगले सीजन में यूज करते हैं तो इस तरह का storage जो होता है हम ताकि हमारा space जो usable space है उसे occupy ना करे गद्य और रजाय हम उसे बग से बगर में डाल देते हैं आल मिराज में डाल द जते हैं ताकि उसे बाद में रिट्रीव किया सके बाद में रीट करके यूटिलाइस किया जा सके तो primary memory जनरली वोलेटाइल होती हैं दोस्तों वोलेटाइल का मतलब यह है कि जब तक इन में power supplied है तब तक तो data रहेगा पर जैसे ही आप अपने computer को या mobile phone को बंद करते हैं primary storage में जो भी volatile memory में जो भी stored data है वो erase हो जाएगा अब RAM और cache इसी टाइप की है वोलेटाइल होती है यह जैसे ही आप power off करते RAM इस्टोर जो भी data होता है वो erase हो जाता है अब आप जो भी storage media होती है वो किसने किसी material से बनी होती है जैसे आपकी CD DVDs होती हो प्लास्टिक से बनी होती है फिर एक reflective layer उपर होती है तो material की किसने किसी property को manipulate करके आल्टर करके या change करके data read या write किया जाता है और इसके basis पे भी कई सारी types में divide कर सकते हैं आप digital data storage medias को primary जो तीन चार टाइप्स हैं वो यह है कि आप या तो magnetic properties को आल्टर कर सकते हैं जो कि hard disk में करते हैं hard disk में platters होते हैं जिनकी certain magnetic property होती है read-write heads होते हैं और वो magnetic properties को alter करते हैं इस तरह से data को read-write किया जाता है optical properties को alter करके आप CD DVD अगर देखेंगे example तो optical properties को वहाँ पे alter किया जाता है एक laser beam के जरीए रीडिया राइट को किया जाता है CD DVD Blu-ray इसमें optical property material की alter की जाती है अगर material की अगर material solid state है तो उसमें उसकी electronic state को change किया जाता है उसके electrical properties से alteration किया जाता है जिससे रीडिया राइट अचीव किया सकता है इसका prime example है आपकी random access memory read-only memory RAM या रोम या solid state drive मतलब SSD और एक और दोस्तों बहुत ही primitive type का है बहुत ही पुराने जमाने में यूज किया जाता था वो physical state को material की alter कर दिया जाता था वो जैसा कि punch card होते थे उसमें किसी particular pattern को पंच कर दिया जाता है और फिर उस तरह से data को रीडिया राइट किया जाता था विनाल रेकॉर्ड भी इसका बहुत अच्छा जिन पर बाटा जा सकता है physical properties को अल्टर करके डिविजन किया जा सकता है इनका volatile non volatile मैंने आपको बता ही दिया है तो इसके बाद बचा है आपका mechanical drives होती है कुछ और कुछ होती है solid state drives mechanical drives होती है जहाँ पर कोई mechanical movement involved हो जैसे कि आपकी hard disk होती है उसमें जो platers होते हैं वो अपनी access पे वो अपने disks होती है और वो move करती है बहुत तीजी से और उनके उपर read right heads भी move करते है तो वहाँ पर physical mechanical movement involved है इस वज़े से इनको mechanical drives कहते है और डूसरी टाइप की होती है solid state drives जिनमें कोई भी movement involved नहीं होता है जैसे कि आपके pen drive आपके pen drive में कोई भी moving part नहीं होता कोई भी mechanical movement नहीं होता है तो वो solid state type की drive है अब इसके बाद further divide कर सकते हैं आप read right के तरीके पे या तो आप sequential read right करेंगे या फिर random access करेंगे तो अगर आप sequential read right करते हैं तो sequential का मतलब यह हुआ कि एक के बाद दूसरा दूसरे के बाद तीसरा जैसे कि पहले cassette players में होता था कि आप पहला गाना अगर सुनना है और आपको चौथा गाना सुनना है अभी क्या करते हैं आप आपको पहला गाना सुनना है तो आप पहला गाना सुनों चौथा गाना सुनना है तो चौथा गाना सुननों तो यह है random access का तरीका random access में no matter what की आपका data कौन से order पे है आप उस data को सीधे access कर सकते हो तो यह जो divisions है इनका फर्क कहां पढ़ता है फर्क पढ़ता है दोस्तों speed, accuracy और access में लगे time पे अगर कोई mechanical movement involved होगा तो जाहिर सी बात है speed थोड़ी slow हो जाएगी solid state के comparison में अगर volatile है memory तो power हटाते ही erase हो जाएगी तो reliability कम है क्योंकि आपको data अगर long term के लिए चाहिए तो आपको volatility नहीं चाहिए कि अगर आपने power बंद कर दियो तो data erase हो जाए ऐसा नहीं चाहिए आपको अगर random access है तो बहुत अच्छा है इसलिए क्योंकि आपको तुरंट वही data जो आपको चाहिए कि वहाँ पर पहुंच सकते हैं आपको sequentially एक दो तीन चाहिए करके उस data पर नहीं पहुस्टा पड़ेगा आपको physical में जो भी रास्ते पर पढ़ने वाली files है उन पर नहीं जाना होगा सीधे उस particular address उस particular random access करके आप सीधे उस particular data को retrieve कर सकते हैं आप चाहते हैं तो इस तरह से data storage को हम basically divide कर सकते हैं कई सारे partitions में और यह सारा कुछ division इसलिए होता है ताकि अलग-अलग कामों के लिए अलग-अलग दोस्तों इस बार मैंने एक पोल भी डाला है इस पोल में मैं आप से जानना चाहता हूँ कि क्या आपने कभी solid state drive use किया है क्योंकि solid state drive hard disk के comparison में बहुत तेज है और जो मैं बाद में बता रहा था कि physical movement involved mechanical movement की वजह से solid hard disk थोड़ी slower होती है solid state से तो आप मुझे पोल में बताइए कि आप solid state drive यूज़ करते है या फिर hard disk यूज़ करते है और आपका experience कैसा रहा है solid state drive hard disk के साथ वो भी मुझे comments में बताइए दोस्तों एक चैनल है Iconic Gamer उसने अभी recently शुरू किया YouTube पे और वो gaming videos publish करता है और करती है और recently उसने PUBG में एक AWM shot का एक video upload किया और Candy Crush का भी एक video upload किया और Iconic Gamer को मैं इसने बता रहा हूँ आप सबकू क्योंकि Iconic Gamer नाम से बहुत सारे YouTube channels अभी तो मैंने link description में डाल दिया अगर आपको interest है gaming videos में तो प्लीज Iconic Gamer को subscribe करिए उसको भी बताए कि कैसा वो content improve कर सकती है और thank you very much for watching